नमस्कार दोस्तों, अभी इस वीडियो में हम बहुत आसान तरीके से LCM एंड HCF निकालना सीखेंगे। तो यहाँ पर हम 510 और बानवे का एग्जाम्पल लेकर चल रहे हैं। हमारा मेथड रहने वाला है आपका अभाज्य गुणनखंड विधि। इस विधि में करना क्या है, दी गई संख्याओं के हमें अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो सर्वप्रथम हम 510 से शुरू करते हैं, बानवे से शुरू करते हैं। देखिए अभाज्य गुणनखंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, अभाज्य संख्याओं का भाग देना होगा। दो, तीन, पाँच, सात, ये आपकी एक से लेकर दस तक की अभाज्य संख्याएं हैं। हम सर्वप्रथम अपना दो से भाग करना शुरू करेंगे। तो 510 में दो का भाग दिया कितना, दो बार चला गया, फिर पाँच बार चला गया और फिर पाँच बार चला गया, कितना आ गया 255। ठीक है, अब हम आगे देखें 255 तो दो से डिविजिबल नहीं है लेकिन तीन से डिविजिबल है, तो इसमें तीन का डिवाइड किया, कितनी बार चला गया, आठ थ्री चौबीस, और फिर पाँच बार चला गया। अब इसमें हम देखें तो ये तीन से डिविजिबल नहीं है लेकिन आगे पाँच से डिविजिबल है। ऐसे क्रमशः हमें आगे बढ़ते जाना, ये ध्यान रखें। तो इसमें पाँच का डिवाइड किया, कितनी बार हो गया, एक बार। ठीक है, फिर कितनी बार हो गया, सात बार। ठीक है, ओके। अब हम देखें आगे तो सत्रह आपका एक प्राइम नंबर होता है, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, ये आगे के प्राइम नंबर है। तो सत्रह यहाँ पे आप देख सकते हैं एक प्राइम नंबर है, तो हमने सत्रह में सत्रह का भाग दिया, हमें एक मिल गया। ठीक है, अब इसकी बात कर लेते हैं। इसमें दो का भाग दिया कितना, चार और छः मिल गया। फिर इसमें दो का भाग दिया कितना, दो और तीन मिल गया। तेईस आपका एक प्राइम नंबर होता है। आगे के प्राइम नंबर कौन से, तेईस और उनतीस। तो प्राइम नंबर खुद से ही डिविजिबल रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो 510 के हमारे पास फैक्टर क्या आ गए, ये 510 के फैक्टर है। दो आपका एक बार आ रहा है, तीन एक बार, पाँच एक बार और सत्रह। बानवे की बात करें तो इसमें दो गुणा दो गुणा तेईस आ गया। हमें क्या चाहिए अपना LCM एंड HCF चाहिए, तो बिल्कुल सिंपल है, देखिए आसान है। LCM में हम HCF को शामिल करेंगे। देखिए मैं आपको एक बताऊँ, एक तरीका बताता हूँ। देखिए पहले आप क्या करें, अपना HCF फाइंड करें। इसका फुल फॉर्म याद करें क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी आपको ऐसा फैक्टर लेना है जो दोनों में हो।
उसके बाद देखिए दो यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है, पाँच यहाँ है लेकिन इसमें नहीं है, केवल और केवल एक ही फैक्टर हमें ऐसा मिला जो क्या है, कॉमन फैक्टर। ठीक, तो HCF कितना हो गया दोस्तों, दो। देखिए LCM में क्या करना है, जो दोनों का कॉमन फैक्टर है ना उसको तो लेना ही है। मैंने आपको क्या बोला कि हम तरीका सीखेंगे कि पहले HCF निकालो, फिर HCF का जो फैक्टर उसको तो लेना ही है, यानी दोनों का जो कॉमन फैक्टर उसको तो लेना ही है LCM. उसके बाद पीछे बचे हुए फैक्टर, यहाँ कौन बच रहा है, तीन पाँच सत्रह, और यहाँ कौन बच रहा है, दो गुणा तेईस। ठीक है, सारे फैक्टर शामिल कर लिए। अब, अब इन सब का हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो कितना आएगा, ये मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास आ गया तेईस हज़ार चार सौ साठ। ठीक है, यहाँ नीचे लिख देता हूँ, यानी LCM हमारे यहाँ कितना निकल कर आ गया, तेईस हज़ार चार सौ साठ, और HCF हमारा निकल के कितना आ गया, दो। तो इस तरीके से यहाँ पर हमारे LCM एंड HCF निकल जाते हैं। ओके, आसान है। video कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। अगली video में दोस्तों जल्दी फिर मिलते हैं। धन्यवाद।